Google Ads, एक ऐसा option जो आपके business को बढ़ा सकता है, जिसमें SEO की तरह महीनों का wait नहीं करना पड़ता है, और जिसमें Google Actual में support भी provide करता है, वावा, लेकिन क्या ऐसा really में होता है, क्या really में Google Ads किसी भी business को भर-भर के leads दे सकता है, बे हिसाब sales दे सकता है, क्या Google Ads SEO से opposite torrent ही leads देना Google Ads का support जो भी बोलता है, सच बोलता है, सच के सिवा कुछ नहीं बोलता है, Google Ads रन करना कोई बड़ी बात नहीं है, कुछ clicks यहां करो, कुछ clicks वहां करो, और done, but Google Ads को सही से रन करना, strategy के साथ में रन करना, और results लेकर आना, ऐसा रन करना, यह एक अलग चीज है, इससे पहले आ तो SEO में अच्छा खासा कर रहा हूँ, मेरी website rank हो रही है, मुझे आखिर अचानक सी Google Ads को समझने की सीखने की क्या जरूरत है, विल, you are wrong, आपका client कभी बी एक चीज से satisfied नहीं रहेगा, अगर आप बहुत अच्छा SEO campaign कर रहे हैं, तो भी हो सकता है, कि किसी दिन आपका client करे कि कि भाई, SEO से तो इतनी leads मिल गए हैं, अब मुझे PPC आला campaign मी run करना है, मुझे और ज्यादा leads चाहिए, मुझे अपने business को scale up करना है, SEO जहां किसी भी नए business को free में, बिना budget के ज्यादा से ज्यादा leads दिलाने में help करता है, वहीं Google का जो ads platform है, वो आपके business को scale up करने में help करता ह जो एक करोन से लेकर 10 करोन वाली journey है, उसको पूरा करने में help करता है, तो आप अपने client के business को अगर improve करना चाहते हैं, और चाहते हैं कि वो और ज्यादा grow करें, आपका billing और ज्यादा बढ़े, तो Google Ads की knowledge होना ज़रूरी है, ताकि कल को जब आपका client बोले कि भाई, मुझे Google Ads का campaign run करना है, तो आप ये मत बोलो कि भाई, ये तो हमें नहीं आता है, पता होना चाहिए कि Google Ads की अपनी limitation क्या है, Google Ads के benefit क्या है, Google Ads को कैसे run करना है, ताकि आप उस direction में आगे बढ़ सकें, पैसा फिंक तमाशा देख नहीं है Google Ads का platform, strategy लगेगी, knowledge लगेगी, और troubleshooting के लिए patience भी लगेगा, तो आज से हम शुरू करते हैं, एक सीरीज Google Ads के लिए, जिसमें एक एक करके Google Ads को समझेंगे, जानेंगे, टेस्ट करेंगे, धागे कोल की रखेंगे, hello everyone, I am amatiwari from amatiwari.net, और यह है Google Ads सीरीज, जहां first part में हम Google Ads के एक अंच्वे topic, ad rank के बारे में बात करने जा आकर college वाली feeling आ रही है, नहीं आ रही है, so Google Ads, Google Ads बहुत अलग-अलग shape के आते हैं, अलग-अलग type के होते हैं, color के होते हैं, और अलग-अलग जगहों पर दिखाई भी देते हैं, YouTube पर सिर्फ वीडियो के बीच में ad नहीं आते हैं, बलकि आजू-बाजू भी ads इस तरह से द search ads, Google के search ads आपको search results page में सबसे ऊपर भी दिखाई देते हैं, और नीचे भी दिखाई देते हैं, यानि कि organic results में ऊपर ये 2 से लेकर 5 ads तक दिखाई दे सकते हैं, और साथ ही organic search results के नीचे भी इस तरह एक से लेकर 2 ads दिखाए जाते हैं, जब भी आपके ad organic search results से ऊपर दिखात SEO में यूज नहीं करते हैं Google Ads के लिए specific है और कुछ ऐसे टर्म है जिनका SEO में मीनिंग कुछ और Google Ads में कुछ अलग है अगर समझना है दोनों platform को तो अच्छे तरीके से इन terms को याद रखना होगा so top of the page ads वो एड है जो organic results के ऊपर जो organic SEO वाला part होता है Google search sales का उसके ऊपर दिखाई देते हैं इसके अलावा एक और term है absolute top of the page ad यह वो एड है जो सारे ads में सबसे पहले दिखाई देता है top में यहां पर यह जो सबसे पहला ad है इसे कहते है absolute top of the page ad ओके यह दोनों term याद रखने है top of the page ad और absolute top of the page ad आगे काम आएगा जब भी कोई अपना ad चलाता है Google पर तो वह obviously इसी उम्मीद के साथ में चलाता है कि मेरा ad सबसे ऊपर दिखाई देगा absolute top of the page position पर होगा लेकिन ऐसा होता नहीं है कौन सा ad सबसे ऊपर दिखाई देगा कौन सा ad नीचे दिखाई देगा और कौन सा ad सबसे एकदम ऊपर top में दिखाई देगा यह सब decide करता है Google ads का ad rank system Google ads की ad rank वैसे तो काफी सारे element होते है इसमें officially Google बहुत सारे element को दिखाता है लेकिन तीन चीज़े हैं जो से सबसे ज्यादा impact करती है और हम इनी तीन चीज़ों को देखेंगे समझेंगे नमबर एक है bidding नमबर दो है ad copy और नमबर तीन है landing page इन तीनों चीज़ों का जो technical explanation होगा इन्हें कैसे set करना है कैसे optimize करना यह सम आगने वाले वीडियो में आगे देखेंगे जानेंगे लेकिन अभी इन तीनों को concept के तौर पर समझ लेते हैं एकदम beginner लेवल पर समझ लेते हैं क्योंकि पहला ही वीडियो है सबसे पहले हम देखते हैं बिडिंग क्या होता है ऐसा समझ यह कि हर कीवर्ड पर बहुत सारे लोग अपने अड़ दिखाना चाहते हैं लेकिन गूगल के पास limited spot है अगर इस example keyword की सर्च के लिए देखें तो आप यहां पर देख सकते हैं कि जो absolute top of the position है यहां पर सिर्फ एक ad आ सकता है और नीचे वाले यहां पर भी दो तीन ad ही आ सकते हैं इस स्यादा spot ही नहीं है लेकिन इस keyword के लिए जो ad देना चाहते हैं यह companies वो 10-12 भी हो सकते हैं तो फिर आखिर गूगल कैसे decide करे कि कि किसका ad दिखाना है किसका नहीं दिखाना है एक तरीका हो सकता है first come first services य दूसरा नुकसान ये भी है कि Google कुछ से क्या फाइदा होगा अगर कोई लेट आया है लेकिन ज्यादा पैसे देना चाहता है तो फिर Google क्यों मना करने लगा यह तो profit कमाने वाली company है first come first services पर Google Ads में काम नहीं चलेगा so ऐसी situation में काम आती है bidding यानि कि हर company Google के सामने बोली लगा है तो जो भी company जितना ज्यादा amount bid करती है उसी बेस पर Google पिक करता है अगर कोई एक company किसी एक keyword के लिए सबसे ज्यादा पैसे देने को तयार है तो Google ऑबिसली उसे preference देगा किसको ज्यादा पैसे अच्छे नहीं लगता है तो यह हो गया bidding in a very simple term लेकिन सिर्फ bidding ही सिर्फ पैस एड का text आप देख रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले जो उपा टॉप लेने बड़ा बड़ा टेक्स लिखा हुआ है इसके नीचे चोटा सा टेक्स लिखा हुए और जो नीचे और थोड़ी बहुत चीज़ें लिखी हुई है extra इन सब को कुल मिलाकर हम बोलते है एड कॉपी यह एड कॉपी एड करने वाला प्रफेशनल अपनी तरफ से देता है इसमें लगती है creativity इसमें लगती है keywords की knowledge और इसमें लगता है audience को समझना audience क्या चाहती है audience जो चाहती है जिस problem का solution डूटर अगर उसी को आप एड में as it is दे जते हैं तो लोगों के एड पर click करने के chances bidding amount से कम है लेकिन अगर आपके ads की language बहुत अच्छी है लोग उस पर click जल्दी कर रहे हैं तो आपके ad की rank अपने आप अच्छी हो जाएगा और तीसरा element आ जाता है landing page यानि कि यह सब you know ad run करना वगएर वगएर सारी चीज़ी हो गई लेकिन असली मुद्दा जो है तो क्या ह कि ad पर click करें और conversion हो यानि कि sale हो जाए अगर google ads पर अपना ad run करने के बाद company को sale नहीं होती है तो पहले दिन तो ad run कर ले कि दूसरे दिन ad नहीं run कर पाए बिना result मिले बिना profit हुए कोई भी company ad run नहीं कर सकती हमेशा इसलिए google landing page को बहुत preference देता है अगर आपका landing page optimize है अगर landing page अच्छा है अगर landing page को देख कर जो search करने वाला person है जिसने ad पर click किया हो satisfy हो जाता है और sale हो जाती है वो purchase कर लेता है product को या service को या subscribe कर लेता है sign up कर लेता है जो भी कराना है वो अगर कर लिया उसने तो company हमेशा अपने ad run करती रहेगी इसी रिये landing page के quality भी बहुत matter करती ह एक अच्छे ad में ना सिर्फ आपका bidding amount आपके competitors के मुकाबले में होना चाहिए एकदम कम bidding amount से काम नहीं चलेगा बलकि आपके ad का text और जो आपका landing page है उसकी quality भी अच्छी होनी चाहिए आगे आने वाले videos में ad का text कैसे रखना है bidding amount कैसे set करना है और landing page की quality कैसी होना चाहिए landing page अच्छा कैसे बनाए इन सबकी practical guide हम उपको provide करेंगे इस वीडियो को समप करने से पहले एक बार हम quickly देख लेते हैं कि Google ad rank का benefit क्या है Google ad rank Google search के users के लिए अच्छी quality के ads को ऊपर लाने में surface करने में help करती है सिर्फ ऐसे ad यूपर नहीं आते हैं सिर्फ ऐसी companies के ad ऊपर नहीं यह user उस landing page से बहुत satisfied जल्दी product purchase कर लेते हैं so Google is not looking for quick money Google चाहता है कि अच्छी quality के ad अच्छे जाधा convert करने वाले ad लगाता उनके search results page पर दिखाई दे जिससे सिर्फ SEO professional के ऊपर यह अच्छी quality का pressure नहीं होता बलकि ads professional के उपर भी होता है so अगर आप SEO से PVC में कूदना चाहते ह सोच रहें कि यहां content बना बना के ठक गया हूं यहां पर सिर्फ पैसे डालूंगा काम हो जागा नहीं इतना आसान नहीं होने वाला है but don't worry आगे हम इले वीडियो में हम इन सारी problems को भी tackle करना देगे और देखेंगे कैसे आप अच्छे ad बना सकते हैं तो मिलते हैं अगले व इस वीडियो मैंने अमितिवारी फिरमितिवारी.net and I will see you next time, take care!